अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज kinetic theory of gases and radiation इस चैप्टर का अपना छठा लेक्चर होने जा रहा है। आ, आज के इस लेक्चर से हम लोग सेकंड पार्ट यानी Radiation जो है वो स्टार्ट करने वाले हैं। Radiation में सबसे पहले जो पॉइंट हमको डिस्कस करना है वो है हीट ट्रांसफ़र। उर्दू में हम इसे कहते हैं इंतकाल हरारत। अब सबसे पहले तो हम इसी की तारीफ़ या इसका जो मीनिंग है वो समझ लेते हैं। आप देखिए, हीट ट्रांसफ़र का मतलब रहेगा the process in which heat is transferred from one place to another place. मतलब इंतकाल हरारत एक ऐसा अमल है जिसके अंदर हरारती तवानाई एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल होती है। अगर हरारत एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल होती है, ट्रांसफ़र होती है, तो उस अमल को इंतकाल हरारत या हीट ट्रांसफ़र कहते हैं। आप देखिए, हीट ट्रांसफ़र या इंतकाल हरारत के तीन अलग अलग प्रोसेस होते हैं। एक प्रोसेस का नाम है कंडक्शन, दूसरे का नाम है Convection और तीसरा जो प्रोसेस है, तीसरा और आखिरी जो प्रोसेस है उसका नाम है Radiation. ओके, अब इनके लिए उर्दू में जो टर्मिनोलॉजी आमतौर पर जो इस्तेमाल करते हैं वो है कंडक्शन जो है तो इसे कहते हैं ईसाले हरारत। ओके, Convection जो है इसके लिए उर्दू टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल की जाती है अहमाल हरारत, और Radiation जो है तो इसके लिए आम तौर पर जो वर्ड इस्तेमाल किया जाता वो है अशाए हरारत। ओके, तो आइए अब हम देखते हैं कि ये तीनों का मीनिंग और इन तीनों में क्या डिफरेंसेस है वो देखते हैं। ओके, सबसे पहले बात करते हैं कंडक्शन यानी ईसाल हरारत की। कंडक्शन या ईसाल हरारत जो है ये एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें हरारत यानी हीट एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र हो जाती है, लेकिन जो पार्टिकल्स हैं, जो ज़र्रात हैं, वो अपनी जगह नहीं छोड़ते, वो अपनी जगह पर कायम रहते हैं और अपनी जगह पर रहकर वो हरारत को आगे की डायरेक्शन में बढ़ाते चले जाते। आप लोग देखो, इसको एक छोटी सी एक फिगर के ज़रिए हम समझने की कोशिश करते हैं। आप ऐसा इमेजिन कीजिए कि मान लो यहाँ पर ये इस तरीके से कुछ पार्टिकल्स हैं, कुछ एटम्स हैं, मान लो one two three four five six, okay, और इनमें से पहले वाला जो पार्टिकल मान लो इसको हीट एनर्जी मिलती है, एच हरारती तवानाई जो है वो पार्टिकल नंबर वन को मिलती है, तो ये तवानाई को जज्ब करके ये यहीं के यहीं वाइब्रेट होगा और अपनी तवानाई इसको दे देगा। फिर ये तवानाई जज्ब करके ये वाइब्रेट होगा, ये अपनी तवानाई इसको दे देगा। फिर ये वाइब्रेट होगा, इसकी तवानाई इसको मिल जाएगी। इसके बाद ये वाइब्रेट होगा, इसकी तवानाई इसको मिलेगी। फिर ये वाइब्रेट होगा, इसकी तवानाई इसको मिलेगी। आप लोग देखो कि ये स्टार्टिंग पॉइंट से लेकर एंड पॉइंट तक हरारत जो है वो ट्रांसफ़र होते चले गई, लेकिन पार्टिकल अपनी जगह नहीं छोड़े।
पार्टिकल नंबर वन यहीं रहा, पार्टिकल नंबर टू यहीं रहा, पार्टिकल नंबर सिक्स इसी जगह पे रहा। तमाम जितने ज़र्रात हैं वो सब अपनी अपनी जगह पर कायम रहे, कोई भी अपनी जगह से नहीं हिला, कोई अपनी जगह को उन्होंने नहीं छोड़े, डिस्प्लेस नहीं हुए। ये वाला जो प्रोसेस है इसे कहते हैं कंडक्शन या ईसाले हरारत। ओके, आप लोग याद रखिए कि ये प्रोसेस जो है ये सिर्फ सॉलिड में पॉसिबल है, क्योंकि जो ठोस जिस्म होते हैं, दुनिया में जितने भी ठोस जिस्म हैं जिनमें से हरारत ट्रांसफ़र हो सकती है, तो वो वो ठोस जिस्मों के अंदर ही ईसाले हरारत मुमकिन है, क्योंकि ठोस जिस्म ऐसे जिस्म होते हैं जिनके अंदर ज़रात अपनी जगह नहीं छोड़ते, सिर्फ वो तवानाई को आगे बढ़ा देते। ओके, तो ये थी कहानी कंडक्शन की, Conduction of Heat की। आ, ये जिन चीज़ों में पाए जाते हैं, मतलब जिन सॉलिड्स के अंदर कंडक्शन का प्रोसेस होता है उनको कंडक्टर्स ऑफ हीट कहा जाता, यानी मौसिल, हरारत के मौसिल। दुनिया में आपको पता है कि जितनी भी धातें हैं वो हरारत की बेहतरीन मौसिल होती हैं, यानी वो हरारत को एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल करने में उनका बहुत बड़ा रोल होता है। ओके, तो ये था मामला कंडक्शन का। अब सवाल आता है कि Convection यानी अहमाल हरारत क्या चीज़ है। तो आप लोग देखिए, इसको समझने के लिए आ, हम वापस इसी एग्जाम्पल को लेते हैं। आ, मान लीजिए कि आपके पास ये कुछ अलग अलग यहाँ पर पार्टिकल्स हैं। आप ऐसे इसको इमेजिन कर लो कि ये particle number one, particle number two, particle number three, four, okay. और एच हरारती तवानाई जो है वो पहले पार्टिकल को मिली, तो होगा ये कि ये पार्टिकल उस तवानाई को लेकर यहाँ से आगे बढ़ जाएगा, ये खुद ये अपनी जगह छोड़ देगा, इसकी जगह पर ये पार्टिकल आ जाएगा, इसी जगह पर ये पार्टिकल आएगा, इसकी जगह पर ये पार्टिकल आएगा, और नंबर वन आपको यहाँ नज़र आएगा थोड़ी देर के बाद। तो जाहिर सी बात है जो तवानाई यहाँ दी गई थी वो तवानाई यहाँ ट्रांसफ़र नहीं हुई, यहाँ भी ट्रांसफ़र नहीं हुई, यहाँ भी नहीं हुई, लेकिन यहाँ हो गई। वो तवानाई यहाँ से सीधा यहाँ चले गई, मतलब ये जो पार्टिकल है ये तवानाई को लेकर खुद पहुँच गया। अगर कोई ज़र्रा हरारती तवानाई को लेकर खुद आगे बढ़ जाता है, वो तवानाई को लेकर खुद ट्रांसफ़र हो जाता है, उसको हम कहेंगे convection. Okay, convection is the process in which the particles carry the energy, यानी वो ट्रांस वो हीट ट्रांसफ़र करेंगे लेकिन खुद कैरी करके। यहाँ पर कंडक्शन में क्या हुआ था, उन्होंने वो खुद नहीं गए थे, वो अपनी जगह पे आ, कायम थे, अपनी जगह से वो डिस्प्लेस नहीं हुए थे, लेकिन उन्होंने हीट को आगे बढ़ाया था। लेकिन Convection में वैसा नहीं होगा, इसके अंदर वो हीट को लेकर खुद आगे बढ़ेंगे और ख़ुद अपनी जगह छोड़कर आ, किसी और जगह पर चले जाएंगे और उनके साथ में। तो इस तरीके से Convection के अंदर हमने देखा कि हरारती तवानाई जो है वो पार्टिकल्स के ज़रिए ख़ुद आगे बढ़ जाती है, यानी पार्टिकल जो है वो अपनी जगह छोड़ देते हैं और ख़ुद तवानाई को लेकर, हरारत को लेकर आगे चले जाते हैं। ओके, तो ये था अहमाल हरारत। आ, इसके बाद यहाँ पर हमको ये देखना है कि अहमाल हरारत यानी Convection कहाँ होता है। तो आप लोग याद रखिए, दुनिया की जितनी भी लिक्विड्स हैं, जितने भी माए हैं और जितने भी गैसेस हैं, तो उनके अंदर Convection होता है। ओके, कंडक्शन जो है वो सॉलिड में होता है और Convection जो है वो दुनिया के तमाम लिक्विड्स में और गैसेस में होता है। तो ये था मामला कंडक्शन और Convection का। ओके, अब हम आते हैं तीसरे और आखिरी प्रोसेस के ऊपर। तीसरा और आखिरी जो प्रोसेस है वो है Radiation. आप लोग याद रखिए, Radiation या अशाए हरारत ये एक ऐसा अमल है जिसके अंदर हरारत गर्म जिस्म से ठंडे जिस्म की तरफ मुंतकिल होती है बग़ैर किसी मीडियम के, बग़ैर किसी पार्टिकल के। मतलब इसके अंदर पार्टिकल का होना या ना होना उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप इमेजिन करो, मान लो यहाँ पर इस जगह पर एक हॉट बॉडी है और इस जगह पर एक कोल्ड बॉडी है, तो इसमें से हरारती तवानाई जो है वो लहरों की शक्ल में यहाँ पहुँचेगी। ओके, कौन सी लहरें रहेंगी? तो बहुत सिंपल है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स यानी बरकी मैग्नातीसी लहरों की शक्ल में हॉट जिस्म में से, मतलब गर्म जिस्म में से तवानाई जो है वो मुंतकिल हो जाएगी ठंडे जिस्म की तरफ, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के रूप में, बरकी मैग्नातीसी लहरों की शक्ल में। ये वाला जो प्रोसेस है इसे कहते हैं Radiation. Radiation के अंदर ना तो सॉलिड की ज़रूरत है, ना लिक्विड की, ना गैस की। यानी पार्टिकल्स हो तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, पार्टिकल्स ना हो तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इसके अंदर हरारत जो है, हीट जो है, वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स बनेगी और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स बनकर वो आगे बढ़ेगी। अब जाहिर सी बात है, अगर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स बनकर अगर हीट को आगे बढ़ना है और हमको ये पता है कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स जो हैं वो वैक्यूम से भी पास होती है, खला में से भी, इसका मतलब Radiation एक ऐसा प्रोसेस है जो वैक्यूम में भी होता है। ओके, अब इसकी एक एग्जाम्पल हमको देखना है। आप देखिए, एक हॉट बॉडी जो है वो सूरज है और एक कोल्ड बॉडी मतलब हमारी ज़मीन है, और आपको पता है कि दोनों के दरमियान करोड़ों किलोमीटर का फासला है जिसके अंदर बीच में वैक्यूम है, यानी बहुत बड़े लेवल पर यहाँ पर वैक्यूम मौजूद है। अब इतने बड़े वैक्यूम में से, मतलब यहाँ पर आप देखिए कि अगर इस वैक्यूम में से अगर आपको हीट एनर्जी को, यानी सूरज में से ज़मीन तक अगर हीट एनर्जी को पहुँचाना है, तो बीच में जब वैक्यूम है, मतलब ना सॉलिड है, ना लिक्विड है, ना गैस है, ना कोई चीज़ है उसमें, वैक्यूम मतलब खाली, बिल्कुल कुछ नहीं, खला एकदम, तो उसमें से भी अगर हीट एनर्जी ज़मीन तक पहुंच रही है तो इसका मतलब वो जो प्रोसेस है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के रूप में हो रहा है और वो है Radiation. ओके, तो Radiation की जो सिंपल सी जो तारीफ होगी वो ये है कि the process in which heat energy is converted into electromagnetic waves and transferred from the hot body to cold body without any means of physical material medium is called radiation. मतलब अशाए हरारत एक ऐसा अमल है, इंतकाल हरारत का एक ऐसा अमल है जिसमें तवानाई जो है, हरारती तवानाई, वो बरकी मैग्नातीसी लहरों की शक्ल में गर्म जिस्म से ठंडे जिस्म की तरफ मुंतकिल हो जाती है बग़ैर किसी वास्ते के, बग़ैर किसी मीडियम के, उसे कहते हैं अशाए हरारत। तो ये है Radiation का आ, की डेफिनेशन। अब अगर हमसे ये पूछा जाए कि ये तीनों जो प्रोसेस हैं इंतकाल हरारत के, इनमें सबसे ज़्यादा तेज़ कौन है, तो डेफिनेट बिल्कुल लॉजिकल बात है कि सबसे ज़्यादा तेज़ जो है वो Radiation है। इसकी जो स्पीड है वो सबसे ज़्यादा फास्ट होगी और इसकी स्पीड होगी c is equal to three into ten to the power eight metre per second, यानी नूर की स्पीड, जो रोशनी की लाइट की जो स्पीड होती है वो स्पीड जो है वो Radiation की स्पीड होती है और उसी स्पीड के साथ में Radiation जो है वो होता है। ओके, तो fastest process of transfer of heat is radiation, यानी इंतकाल हरारत का सबसे तेज़, सबसे ज़्यादा तेज़ रफ्तार वाला जो अमल है वो अशाए हरारत है। ओके, तो मुझे यकीन है कि आपको ये इंट्रोडक्शन जो है वो समझ में आ गया होगा। अब हम यहाँ पर Radiation के बारे में कुछ बात करने वाले हैं। आप देखिए Radiation के अंदर वो तमाम प्रोसेस, वो तमाम प्रॉपर्टीज़ या कैरेक्टरिस्टिक्स शामिल होती हैं जो लाइट में हो सकते हैं, यानी वो तमाम प्रोसेस जो लाइट के होते हैं वो Radiation के होते हैं। तो सवाल ये आता है कि लाइट के कौन कौन से प्रोसेस हैं। तो पहले मैं आपको एकदम शॉर्ट में पहले मैं आपको लाइट के कुछ प्रोसेस बताता हूँ। ओके, आप ऐसा इमेजिन कीजिए, मान लो आपने एक ग्लास स्लैब लिए, मतलब कांच का एक टुकड़ा लिए। सपोज करो कि यहाँ पर ये एक कांच का एक मुस्ततिल है, कांच का एक टुकड़ा है मान लो। ओके, और अब हम एक काम करेंगे, सपोज करते हैं कि इस पर लाइट की एक किरण जो है वो इसके ऊपर डाले। ओके, यहाँ पर इस जगह पर हमने लाइट जो है वो उसकी एक शुआ, एक रे जो है लाइट की एक किरण इसके ऊपर डाले। तो सवाल ये होगा कि इस लाइट की किरण का यहाँ क्या होगा। तो कांच के टुकड़े के ऊपर जब आप रोशनी की एक किरण डालेंगे तो सबसे पहला प्रोसेस ये होगा कि वो टकरा कर ये साइड में इधर चले जाएगा। पहला प्रोसेस, ये वाला जो प्रोसेस है इसे हम कहेंगे रिफ्लेक्शन। ओके, उर्दू में हम इसे कहेंगे इनेकास, यानी नूर की शुआ का मुनकिस हो जाना, इनेकास हो जाना। तो यहाँ पर रिफ्लेक्शन हुआ यानी इनेकास हो गया। ओके, ये पहला काम हो गया। दूसरी जो चीज़ इसके अंदर हो सकती है वो ये है कि ये जो किरण है ये अंदर आने के बाद ऐसी थोड़ी सी डेविएट हो जाएगी, थोड़ी सी तिरछी हो जाएगी। थोड़ा सा तिरछा होकर अंदर आने का जो प्रोसेस है इसे हम कहेंगे रिफ्रैक्शन, रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट। उर्दू में हम इसे कहेंगे इनहिराफ या इनेताफ, दो नाम है उसके, इनेताफ भी कह सकते हैं और इनहिराफ भी कह सकते हैं। ओके, तो ये वाला अमल हो गया, यानी ये जो लाइट की जो किरण थी वो अंदर आई और अंदर आकर वो मुनहरिफ हो गई, उसका रिफ्रैक्शन हो गया। यहाँ पर आप लोग याद रखिए कि एक और चीज़ हो सकती है, इस जगह पर आने के बाद लाइट की जो किरण है वो बाहर निकल जाएगी, और अगर वो बाहर निकल जाती है तो इसे हम कहते हैं, इस जगह पर हम उसे कहेंगे इमरजेंस।
Okay, emergence of light, emergence को हम उर्दू में कहेंगे इखराज, यानी नूर की जो शुआ है वो इसमें से खारिज हो गई है, बाहर निकल गई है। ओके, तो जब ये डायग्राम को आप बहुत अच्छे से ध्यान में रखिए क्योंकि ये इस चीज़ को यानी इस पूरे Radiation को समझने के लिए बहुत आसान होगा आपके लिए। आप लोग देखिए, सबसे पहले हमने क्या किया, कांच का एक टुकड़ा लिए, उसके ऊपर लाइट की एक किरण डाले, पता चला कि उसका कुछ पार्ट रिफ्लेक्ट होकर बाहर चला गया, यानी रिफ्लेक्शन हो गया, कुछ पार्ट अंदर चला गया, यानी उसका कुछ हिस्सा अंदर गया, उसको हमने रिफ्रैक्शन का नाम दिए, फिर अंदर आने के बाद वो बाहर निकल गया, हमने उसको इमरजेंस का नाम दे दिए। तो ये लाइट इंसिडेंट हुआ, इंसिडेंट हुआ मतलब वाक़े हुआ, यानी डाले, फिर वो रिफ्लेक्ट हुआ यानी मुनकिस हो गया, फिर उसका रिफ्रैक्शन हुआ मतलब इनहिराफ हुआ, फिर वो अंदर आकर बाहर निकल गया, हमने उसको इमरजेंस बोल दिए, यानी वो खारिज हो गया या उसका इखराज हो गया। ओके, ये तीन अमल होते हैं लाइट के साथ में। अब आप देखिए क्या होगा। अभी मैंने आपको बताया कि Radiation के प्रोसेस में हीट जो है, हीट एनर्जी जो है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव बन जाती है, और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जो है उसकी सबसे बेस्ट एग्जांपल लाइट है। इसका मतलब ये हुआ कि लाइट के जो प्रोसेस है वो हीट के प्रोसेस होंगे। तो अब हम यहाँ पर एक नया काम ये करेंगे, आप ऐसा इमेजिन करो कि हमने अब लाइट नहीं लिए बल्कि हमने यहाँ पर हीट ले लिए। ओके, यानी यहाँ पर आपने हरारत लिए। ओके, इस जगह पर हमने हरारती तवानाई ली, हरारत लिए, और अब हरारत की एक किरण इसके ऊपर डाले। ओके, आप उसको ऐसा इमेजिन कर लो थोड़ी देर के लिए, जैसे मैंने लाइट की किरण डाला था वैसे अब यहाँ पर मैं हरारत की एक किरण इसके ऊपर डालूंगा। तो जब ये इसके ऊपर मैं एक हीट एनर्जी जब इसके ऊपर मैं डालूंगा तो पहला प्रोसेस तो यही होने वाला है, रिफ्लेक्शन यानी इनेकास। उस हरारत का कुछ हिस्सा जो है वो इधर इनेकास करके चले जाएगा। अब यहाँ पर कुछ हरारत अंदर आ जाएगी। लाइट था तो वो थोड़ी सी तिरछे होके गई थी, हमने उसका नाम रिफ्रैक्शन रखे थे, इनहिराफ रखे थे, लेकिन हरारत के मामले में हम यहाँ पर उसको कुछ और नाम दे देंगे। यहाँ पर हम ये बोलेंगे कि उस हीट का एब्जॉर्प्शन हुआ, यानी उसका इंजज़ाब हुआ, यानी वो जज्ब हो गई। हरारत जो है वो यहाँ पर क्या हुई, पहले मुनकिस हुई, कुछ हिस्सा उसका मुनकिस हुआ और बाकी हरारत जो है वो अंदर जज्ब हो गई, मतलब उस बॉडी के अंदर आ गई। फिर जज्ब होने के बाद आगे क्या होगा, तो जैसे लाइट अंदर आने के बाद बाहर निकल गया था तो वैसे इसका भी होगा। यहाँ पर एक नया नाम हम लोग रखेंगे, जिसको हमने लाइट में हमने इमरजेंस बोले थे, हम लोग यहाँ पर ट्रांसमिशन बोलेंगे। हरारत अंदर आने के बाद यानी हीट अंदर आने के बाद बाहर जाएगी, उसका नाम रहेगा ट्रांसमिशन। ओके, लाइट जो है वो ट्रांसमिट हो जाएगी, उर्दू में हम उसे कहेंगे तरसील हो गई, यानी हरारत की तरसील हुई। तो टोटल मिलाकर यहाँ पर क्या हुआ, जब हम लाइट डालते हैं तो इनेकास होता है, इनहिराफ होता है और इखराज होता है। जब हम हीट एनर्जी डालते हैं तो इनकास होता है, इंजज़ाब होता है और तरसील होता है, यानी तीन अमल हरारत के साथ में भी होंगे। ओके, मुझे उम्मीद है कि आपको लाइट और हीट दोनों का नेचर और उनके साथ होने वाले ये तीन अमल समझ में आ गए होंगे। ओके, अब हम एक काम करते हैं, यहाँ पर हम आ, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट हमको समझना है। हम ये इमेजिन कर रहे हैं कि मान लो हीट एनर्जी जो है वो एच है जो आपने इसके ऊपर इंसिडेंट की है, यानी एच हरारती तवानाई इसके ऊपर डाले। जब आप एच हरारती तवानाई इसके ऊपर डालेंगे तो उसका कुछ हिस्सा रिफ्लेक्ट हो जाएगा, इनेकास हो जाएगा। तो वो जो कुछ हिस्सा है हम उसका नाम रख देते हैं H suffix A, sorry H suffix R. R का मतलब है रिफ्लेक्टेड, यानी हरारती तवानाई का एक हिस्सा जो है वो मुनकिस होकर इधर चला गया, उसका नाम है एच आर, उसकी जो क्वांटिटी है वो एच आर है। ओके, मान लो कि इसका कुछ हिस्सा जो जज्ब हो गया तो हम लोग एक काम करेंगे, उसका नाम रख देंगे एच ए, मतलब एच ए हरारत जो है वो अंदर जज्ब हो गई। ओके, और अंदर जज्ब होने के बाद हरारत बाहर निकल गई, हम उसका नाम रखेंगे एच टी। एच टी का मतलब है ट्रांसमिटेड हीट, मतलब एच हरारती तवानाई जब किसी जिस्म के ऊपर डालते हैं तब उस जिस्म के अंदर उसका एक हिस्सा रिफ्लेक्ट हो जाता, एक हिस्सा जज्ब हो जाता और कुछ हिस्सा जो है वो ट्रांसमिट होकर बाहर निकल जाता है। ओके, अब आप लोग एक चीज़ देखो कि ये जो एच हरारती तवानाई है इसके ये तीन हिस्से हुए हैं। इसका मतलब आप लोग यहाँ पर एक इक्वेशन बना सकते हैं और इक्वेशन ऐसी होगी कि ये जो एच हरारती तवानाई है it is equal to H R plus H A plus H T. आप लोग देखो इसको, इसको और इसको, अगर आप इन तीन टुकड़ों को आपस में ऐड करेंगे तो आपको ये मिल जाएगा, क्योंकि इसी के ये तीन हिस्से हैं। इसी को आपने बेस बना, मतलब इसी को आपने इंसिडेंट करे, इसके तीन टुकड़े हो गए, कुछ इधर चला गया, कुछ अंदर गया, कुछ इधर गया, इधर चला गया। इसका मतलब इन तीनों का जो सम है वो इसके बराबर आएगा। तो एच इज इक्वल टू क्या आएगा, H R plus H A plus H T. Okay, मुझे उम्मीद है आपको ये कंसेप्ट ध्यान में आया होगा। अब हम यहाँ पर एक और चीज़ कर सकते हैं और वो ये है कि हरारत के यानी हीट एनर्जी के ये जो तीन अलग अलग जो टुकड़े हुए, इन तीनों टुकड़ों के लिए तीन अलग अलग कोएफिशिएंट्स हम लोग बना सकते हैं। ओके, आप लोग देखिए कौन से तीन कोएफिशिएंट बनेंगे, तो मैं आपको बहुत सिंपल वे में समझाने की कोशिश करता हूं। पहले हम एक काम करेंगे कि ये जो हरारती तवानाई जो रिफ्लेक्ट हुई इसका हम रेशो ले लेंगे टोटल हीट एनर्जी के साथ में, मतलब जो इंसिडेंट एनर्जी हुई, यानी क्या बोलना है यहाँ पर एच आर, इसका रेशो लेंगे एच के साथ में। ओके, तो ये हमको एक रेशो मिल गया। ऐसी जो जज्ब हुई, जो एब्जॉर्ब हुई, हम लोग क्या करेंगे, एब्जॉर्ब होने वाली हीट और दी जाने वाली हीट, इंसिडेंट होने वाली हीट, दोनों का रेशो निकालेंगे। ये हमारे पास रेशो नंबर टू आ गया। एक रेशो हम लोग और बना सकते हैं और वो ये वाला रहेगा एच टी अपॉन एच। आप लोग देखो एच टी मतलब जो ट्रांसमिट हुई उसको हमने दी जाने वाली हरारत यानी दी जाने वाली हीट के साथ में उसका रेशो निकाल लिया। तो इसका मतलब ये हुआ कि दुनिया में किसी भी जिस्म के साथ में दुनिया में आप कोई भी बॉडी लो, उसके साथ में आप ये तीन रेशो बना सकते हैं। एक रिफ्लेक्टेड हीट का इंसिडेंट हीट के साथ, एक एब्जॉर्ब्ड हीट का इंसिडेंट हीट के साथ और एक ट्रांसमिटेड हीट का इंसिडेंट हीट के साथ में। ओके, ये जो तीन अलग अलग जो रेशो है, इन तीनों रेशोज को कोएफिशिएंट्स कहा जाता। ओके, ये तीनों अलग अलग जो हैं ये कोएफिशिएंट्स हैं। इसके बारे में अगर नाम रखना है, इसको हम बोलेंगे Coefficient of Reflection, क्योंकि यहाँ पे रिफ्लेक्ट हुआ। ओके, इसको हम लोग बोलेंगे Coefficient of Absorption और इसको हम लोग बोलेंगे Coefficient of Transmission. Okay, clear? यानी यहाँ पर हमारे पास तीन अलग अलग तरह के कोएफिशिएंट जो है वो बनने वाले हैं। तो आइए अब हम देखते हैं कि ये तीनों जो कोएफिशिएंट है, थोड़ा सा हम इनकी डिटेल्स देख लेते हैं पहले। सबसे पहले हम लोग यहाँ पर number one, Coefficient of Reflection. Okay, अब ये जो नाम है कोएफिशिएंट ऑफ रिफ्लेक्ट रिफ्लेक्शन, इसको एक नाम और भी दिया गया है और वो नाम है रिफ्लेक्टेंस। शॉर्ट में इसको रिफ्लेक्टेंस या रिफ्लेक्टिविटी भी कह सकते हैं। ओके, यानी इसको अल्टरनेट जो नाम है वो है रिफ्लेक्टिविटी। ओके, अब उर्दू में हम इसे कहेंगे रिफ्लेक्शन जो है उसे कहेंगे इनेकास। ओके, और कोएफिशिएंट को आमतौर पर ज़रीब कहते हैं, इसलिए इसे हम कहेंगे इनेकास का ज़रीब या इनेकासी ज़रीब। ओके, इनेकास का ज़रीब या इनेकासी ज़रीब। अगर हमको रिफ्लेक्टेंस या रिफ्लेक्टिविटी के रूप में अगर इसको कोई नाम अगर देना हो तो हम इसको यहाँ पर इनेकासी ज़रीब जो है ये तो उसका एक नाम हो ही गया है, आ, इसको हम उर्दू में एक नाम और बना सकते हैं इसके लिए, और वो होगा इनेकासी कद्र। ओके, इनेकासी कद्र यानी ज़रीब जो है वो एक्चुअली एक नंबर होता है, एक एक ख़ास मिकदार होती है, इसलिए उसको कद्र भी कह सकते हैं। ओके, तो ये अलग अलग उसका मतलब तरीका है। अगर हम रिफ्लेक्टेंस और रिफ्लेक्टिविटी के रूप में अगर कोई उर्दू में नाम बनाना चाहें तो हम उसको इनेकासियत भी नाम दे सकते हैं। मतलब ये अलग अलग टाइप के नाम हो सकते हैं। इनेकासियत रिफ्लेक्टेंस या रिफ्लेक्टिविटी के मुनासिबत से ज़्यादा मेल खाता है। अब इनकी तारीफ़ें हमको देखना है, तो आप देखो सबसे पहले Coefficient of Reflection या रिफ्लेक्टिविटी या रिफ्लेक्टेंस, ये जो चीज़ है इसको हम शॉर्ट में यानी अलामत के तौर पर आर से डिनोट करेंगे और इसका फॉर्मूला रहेगा एच आर अपॉन एच, जैसा मैंने अभी आपको बताया था। एच आर, एच आर का मतलब है हीट एनर्जी रिफ्लेक्टेड और एच का मतलब है हीट एनर्जी इंसिडेंट। तो तारीफ क्या होगी, एकदम आसान सी तारीफ है।
इनेकास का जो ज़रीब है वो हमेशा मुनकिस होने वाली हरारती तवानाई और वाक़ होने वाली हरारती तवानाई का तनासुब होता है। ओके, एक बार फिर से आप सुनो, मुनकिस होने वाली हरारती तवानाई और वाक़ होने वाली हरारती तवानाई का जो तनासुब है वो मुस्तकिल होता है और उसे आर से ज़ाहिर करते हैं, कहते हैं, उसको हम लोग Coefficient of Reflection कहते हैं और उसकी जो अलामत है यानी उसको जो हम ज़ाहिर करेंगे वो आर से ज़ाहिर करेंगे। ओके, यहाँ पर आप लोग एक चीज़ देखो कि अगर मैंने इसको जूल में अगर एक्सप्रेस किया और इसको भी जूल में किया तो जूल अपॉन जूल कैंसिल हो जाएगा। इसका मतलब ये जो चीज़ है तो ये यूनिटलेस है। ओके, इसकी कोई इकाई पॉसिबल नहीं है। साथ ही साथ जो तबई मिकदार ऊपर है वही तबई मिकदार नीचे है, मतलब जो सेम फिजिकल क्वांटिटी का रेशो है, इसी वजह से इसका कोई डायमेंशन भी नहीं है। तो ये डायमेंशन लेस भी है, तो यूनिट लेस भी है और डायमेंशन लेस भी है। ओके, यूनिट लेस का मतलब है ऐसी चीज़ जिसकी इकाई ना हो, और डायमेंशन लेस का मतलब होता है ऐसी चीज़ जिसका आबाद पॉसिबल ना हो, जो गैर अबादी होता है, गैर बुआदी होता है, डायमेंशन लेस होता है। तो उस तो ये हो गया Coefficient of Reflection के बारे में। ओके, अब हम चलते हैं अगली रिफ्लेक्शन की तरफ, अगले टॉपिक की तरफ। अगला जो टॉपिक हमारा रहेगा वो रहेगा Coefficient of Absorption. ओके, अब इंग्लिश में दूसरा उसका जो नाम हम लोग यहाँ पे रख सकते हैं वो नाम रहेगा एब्जॉर्प्टेंस, या एक नाम हम उसका ये भी रख सकते हैं एब्जॉर्प्टिविटी। ओके, इस तरीके से तीन अलग अलग नाम हम रख सकते हैं। उर्दू में हम इसका नाम रखेंगे इंजेजाब का ज़रीब। ओके, उर्दू में क्या नाम रहेगा? इंजेजाब का ज़रीब या इंजेजाबी ज़रीब या इंजेजाबियत। ओके, आप उसको इंजेजाबियत के तौर पर भी याद रखिए। तो ये अलग अलग नाम हम उर्दू में रखते हैं। अब सवाल ये आएगा कि इसकी डेफिनेशन क्या होगी। तो एकदम सिंपल सी डेफिनेशन है। सबसे पहले क्योंकि ये Coefficient of Absorption है, इसको हम स्मॉल ए की अलामत दे देंगे। याद रखें ये एक्सेलरेशन नहीं है यहाँ पर, ये स्मॉल ए जो है ये एब्जॉर्ब Coefficient of Absorption है और इसका फॉर्मूला रहेगा एच ए अपॉन एच। यहाँ पर एच ए का मतलब है अमाउंट ऑफ हीट एब्जॉर्ब्ड, यानी उस जिस्म के अंदर जो तवानाई जज्ब हुई उसकी मिकदार और उसका रेशो कैसे ले रहे, टोटल हीट इंसिडेंट, जो हरारत आपने उसके ऊपर डाले, वकू पजीर किए उसका। तो H A upon H, ratio of heat energy absorbed by the body to the incident heat is called coefficient of absorption. यानी इंजज़ाब का ज़रीब जो है वो हरारती जज्ब होने वाली हरारती तवानाई और दी जाने वाली कुल हरारती तवानाई का तनासुब। फिर से मामला वही आएगा कि यहाँ पर ऊपर भी हीट है नीचे भी हीट है, तो जूल अपॉन जूल या kilo calories upon kilo calories, और इस तरह से यूनिटलेस हो जाएगा। मतलब ऊपर वाली यूनिट से नीचे वाली यूनिट कैंसिल हो जाएगी, तो ये भी यूनिटलेस हो जाएगा और डायमेंशनलेस हो जाएगा। ओके, ये हो गया Coefficient of Absorption के बारे में। अब जाहिर है तीसरा एक प्रोसेस और भी था, तो जो तीसरा प्रोसेस जो है तो उसके अंदर हम लोग बोलेंगे coefficient of transmission. Okay, transmission English में इसके लिए जो दूसरे जो नाम आ सकते हैं वो रहेगा ट्रांसमिटेंस, या फिर हम उसे ट्रांसमिटिविटी भी कह सकते हैं। ओके, इस तरह से अलग अलग नाम उसको दिए जा सकते हैं। अब ये जो मैंने अलग अलग जो नाम यहाँ पे आपको बताया, उर्दू में हम इसका नाम रखेंगे तरसील का ज़रीब। ओके, उर्दू में नाम रहेगा तरसील का ज़रीब या तरसीली ज़रीब या तरसीलियत, अलग अलग नाम, ट्रांसमिटेंस पर से उसका नाम तरसीलियत भी बन सकता है। ओके, अब इसकी डेफिनेशन पर से इसका फॉर्मूला बना ले, मतलब इसका जो कंसेप्ट है वो बना लेते हैं। इसकी अलामत हम लोग बनाएंगे स्मॉल टी, क्योंकि ये ट्रांसमिशन की बात हो रही है, और फॉर्मूला बनेगा एच टी अपॉन एच। यहाँ पर एच सफिक्स टी का मतलब है heat energy transmitted by the body, और एच का मतलब है total heat incident on the body. Okay, मतलब तरसील का ज़रीब होता है जिस्म से तरसील शुदा हरारती तवानाई और उस जिस्म को दी जाने वाली कुल हरारती तवानाई का तनासुब। ज़ाहिर है ये भी यूनिटलेस होगा और डायमेंशनलेस होगा। ओके, तो ये था मामला तीन अलग अलग कोएफिशिएंट्स का। अब सवाल ये आता है कि आ, क्या ये तीन जो कोएफिशिएंट्स हैं इनमें आपस में कोई रिलेशन है? तो अब हमको यहाँ पर ये देखना है रिलेशन बिटवीन थ्री कोएफिशिएंट्स, यानी ये जो तीन अलग अलग जो कोएफिशिएंट्स हमारे पास हैं इनका आपस में रिश्ता क्या है, क्या रिलेशन हो सकता है। तो एकदम सिंपल सी बात है, आप लोग देखिए अभी मैंने आपको बताया था कि एच हरारती तवानाई एक जिस्म को दिए, उस जिस्म के अंदर इस हरारती तवानाई का पहला जो पार्ट था वो रिफ्लेक्ट होकर बाहर चला गया, कुछ हिस्सा जो है वो उसके अंदर जज्ब हो गया, एब्जॉर्ब्ड हो गया, और कुछ हिस्सा अंदर आने के बाद बाहर चला गया, हमने उसका नाम ट्रांसमिटेड रख दिए, ट्रांसमिशन। ओके, तो इसका मतलब एच हरारती तवानाई के तीन टुकड़े होते हैं, H R plus H A plus H T. Okay, अब एक काम करते हैं, ये जो इक्वेशन जो हमको मिली इस इक्वेशन के दोनों साइड को एच से डिवाइड कर देते हैं। तो अगर मैं दोनों साइड को एच से अगर डिवाइड कर दूं तो ये कुछ ऐसा हो जाएगा, H upon H is equal to H R upon H plus H A upon H plus H T upon H, यानी हर हर किसी को एच से डिवाइड करना है। ओके, और अब जब हर किसी को एच से डिवाइड कर दिए तो ये कुछ ऐसा मिला। अब इसके बाद आप लोग इसको देखो एक चीज़, एच अपॉन एच का मतलब हो जाएगा one is equal to H R upon H, amount of heat reflected और टोटल हीट इंसिडेंट दोनों का जो रेशो है वो Coefficient of Reflection होता है, इनेकास का ज़रीब होता है, मतलब ये है आर प्लस ये जो चीज़ है ये इंजज़ाब का ज़रीब है, यानी Coefficient of Absorption है, तो इसको ए लिखना पड़ेगा, और एच टी अपॉन एच ये जो चीज़ है तो ये Coefficient of Transmission है, मतलब तरसील का ज़रीब है, इसका मतलब इसकी जगह पर टी लेना पड़ेगा। तो यहाँ पर हमको एक बहुत ही सिंपल सा एक रिलेशन जो है वो हमको मिल गया R plus A plus T, और इन सब की जो सम है, इन सब का जो टोटल है वो वन आ गया। ओके, आमतौर पर इसको ऐसा लिखा जाता है A plus R plus T is equal to one, मतलब coefficient of absorption plus coefficient of reflection plus coefficient of transmission is equal to one, is equal to unity, one यानी यूनिटी। ओके, यानी तीनों कोएफिशिएंट्स का जो एडिशन है वो हमेशा वन होता है। ओके, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट हम लोगों ने यहाँ पर आ, देख लिया, यानी ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिलेशन है जिससे हमको किसी भी बॉडी में हीट के जो होने वाले जो अलग अलग जो प्रोसेस हैं, मतलब एब्जॉर्प्शन है, रिफ्लेक्शन है, ट्रांसमिशन है, उनका आपस का रिश्ता जो है वो समझ में आता है। ओके, अब यहाँ पर आप लोग एक चीज़ देखिए कि जब हम लाइट की बात करते हैं तो लाइट के लिए, मतलब नूर के लिए, उजाले के लिए, रोशनी के लिए दुनिया में हमारे पास दो तरह के जिस्म होते हैं। नंबर वन ट्रांसपेरेंट जिस्म, ओके, और नंबर टू ओपेक जिस्म। आ, इनको उर्दू में हम ये कहेंगे ट्रांसपेरेंट जिस्म का मतलब होता है शफाफ जिस्म, और ओपेक जिस्म का मतलब होगा गैर शफाफ जिस्म। ओके, दोनों का क्या मीनिंग है वो देखो। ट्रांसपेरेंट जिस्म हम ऐसे जिस्म को कहेंगे जिसमें से लाइट आर पार गुजर जाता है, और ओपेक जिस्म का मतलब रहेगा ऐसा जिस्म जिसमें से लाइट आर पार नहीं जाता बल्कि टकरा कर वापस हो जाता है, उसके आर पार नहीं जा सकता। इसका मतलब लाइट की ये प्रॉपर्टी है कि वो कुछ चीज़ों के आर पार चले जाएगा और कुछ चीज़ों के वो आर पार नहीं जा सकता। ओके, जिनके वो आर पार जा सकता है तो उनके आर पार हम देख सकते हैं, जैसे कांच है, पानी है, कोई बहुत ही शफाफ टाइप का कोई लिक्विड मतलब कोई तेल है। ओके, ऐसी चीज़ें जिनमें से लाइट गुजर जाता उनके आर पार हम देख सकते हैं, तो वो ट्रांसपेरेंट जिस्मों की जिस आ, लिस्ट में आएगा। और ओपेक जिस्म का मतलब रहेगा जैसे लकड़ी है, लोहा है, कोई मेटल है, दीवार है, ये तमाम चीज़ें, इनके आर पार लाइट नहीं जाता तो उनके आर पार भी हम देख नहीं सकते। ओके, तो ये ऐसी चीज़ों को हम ओपेक कहेंगे। तो ये लाइट की प्रॉपर्टी हो गई कि लाइट के हिसाब से दुनिया में दो तरह के जिस्म होते हैं, ट्रांसपेरेंट और ओपेक। तो सेम यही वाली कहानी रिपीट होती है हीट के वास्ते भी। हीट एनर्जी का जब मामला आएगा, ओके, आप आप देखो एकदम क्लियर रखो, आप अपने आइडियाज़ जो हैं वो बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। जैसे मैंने आपको लाइट के लिए बताया, अब हम बात करेंगे हीट एनर्जी की। ओके, तो हीट एनर्जी के लिए भी दुनिया में दो तरह के जिस्म होते हैं। कुछ जिस्म ऐसे होते हैं जिनके अंदर ट्रांसमिशन होता है। ओके, कुछ जिस्म ऐसे होते हैं जिनमें ट्रांसमिशन होता है, यानी हीट जो है वो उनके आर पार गुजर जाती। और कुछ जिस्म ऐसे होते हैं जिनके अंदर ट्रांसमिशन बिल्कुल नहीं होता, मतलब उनमें ट्रांसमिशन नहीं होगा, मतलब उनके लिए वो जिस्म ओपेक हो जाएगा। ओके, तो जिन जिस्मों में से हीट एनर्जी जो है वो ट्रांसफ़र हो जाती है, मतलब ट्रांसफ़र हो सकती है, उनके लिए वर्ड इस्तेमाल किया जाता Diathermanous Body.
ओके, उर्दू में हम इसके लिए एक बहुत सिंपल टर्म इस्तेमाल कर सकते हैं और वो है तरसीली जिस्म। ओके, इसके लिए कोई और दूसरा वर्ड भी बनाया जा सकता है, लेकिन आ, मुझे ये वर्ड बहुत सिंपल लगता है तो इसलिए आप इसको ध्यान में रखिए। Diathermanous Bodies मतलब तरसीली जिस्म, उर्दू के नाम से समझ में आ, आ जाता, ऐसा जिस्म जिसमें से तरसील हो सकता है। ओके, यानी ऐसी बॉडी जिसमें से हीट एनर्जी का ट्रांसमिशन हो जाता उसको कहते हैं Diathermanous Bodies. और इसका उल्टा जो रहेगा नंबर टू यानी ओपेक। अब ओपेक जिस्म जो है तो हीट एनर्जी के तौर पर अगर हमको उसको बोलना है तो उसको दो नाम दिए जाएंगे। एक नाम रहेगा अ Diathermanous Bodies, मतलब इससे पहले आ लगा दो, या फिर दूसरा तरीका रहेगा कि ये डाई हटा दो। अगर डाई हटा दिया जाए तो इसका नाम हो जाएगा Athermanous Body. Okay, Athermanous Body का मतलब उर्दू में हम उसका नाम रख देंगे गैर तरसीली जिस्म। ओके, तरसीली जिस्म यानी Diathermanous Bodies और Athermanous Bodies मतलब गैर तरसीली जिस्म। ओके, डेफिनेशन एकदम सीधी और सादी रहेगी। तरसीली जिस्म Diathermanous Bodies ऐसे जिस्म जिसमें से तरसील हो सकता है, ऐसे जिस्म ऐसी बॉडी जिनमें से ट्रांसमिशन हो सकता है उनको Diathermanous Bodies कहेंगे। ओके, और डेफिनेटली ऐसे जिस्म जिनमें से हीट एनर्जी का ट्रांसमिशन नहीं होगा, तरसील नहीं होगा, उनको हम उर्दू में कहेंगे गैर तरसीली जिस्म, इंग्लिश में कहेंगे Athermanous Bodies. ओके, अब सवाल ये आता है कि ये जो दो अलग अलग जो जिस्म है तो इनकी हम थोड़ी सी और आगे मतलब इनके बारे में और ज़्यादा हम स्टडी कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम बात करेंगे डायथरमैनस की। डेफिनेशन आने के बाद सबसे पहला मामला, सबसे पहले हम चलो यहाँ पर ले लेते हैं Diathermanous Bodies. ओके, मतलब तरसीली जिस्म। तो ऐसे लोग जिनमें से तरसील होता है, अब अगर तरसील होता है इसका मतलब ये हुआ कि इनके अंदर Coefficient of Transmission होगा। ओके, और अगर इनके अंदर अगर Coefficient of Transmission अगर है तो Coefficient of Transmission की जो वैल्यू इनके अंदर आएगी वो कुछ ना कुछ आएगी। इसका मतलब ये है कि Coefficient of Transmission ज़ीरो नहीं होगा। ओके, यानी इनके अंदर सबसे ख़ास बात क्या होगी कि ट्रांसमिशन जो है, ट्रांसमिशन कुछ ना कुछ होना है, और अगर कुछ ना कुछ ट्रांसमिशन हुआ तो इसका मतलब ये है कि इन जिस्मों के अंदर Coefficient of Transmission की वैल्यू जो है वो कुछ तो भी आएगी, समथिंग पॉजिटिव। ओके, ज़ीरो नहीं होगा। ओके, अब सवाल ये आता है कि ऐसे जिस्मों के बारे में ख़ास बात और कुछ हो सकती है क्या? तो यहाँ पर आप याद रखिए ऐसे जिस्म जो हैं जो जो मतलब डायथरमैनस होते हैं, तरसीली जिस्म होते हैं जिनमें से हीट एनर्जी ट्रांसमिट हो सकती, ऐसे लोग ना तो बहुत अच्छे रिफ्लेक्टर होते हैं और ना बहुत अच्छे एब्जॉर्बर होते हैं। मतलब ना तो ये हीट एनर्जी को बहुत अच्छे से जज्ब कर सकते और ना ये हीट एनर्जी को बहुत बहुत अच्छे से मुनअकिस कर सकते हैं। ये दरमियानी लोग होते हैं, ना ये बहुत अच्छा एब्जॉर्प्शन करेंगे ना ये बहुत अच्छा रिफ्लेक्ट करेंगे, मतलब ना ये इंजज़ाब अच्छा कर सकते हैं ना ये इनेकास अच्छा कर सकते हैं। ये तीनों काम करेंगे, मतलब ये इंजज़ाब भी करेंगे, इनेकास भी करेंगे, तरसील भी करेंगे, यानी सब कुछ इनके अंदर पॉसिबल है। ओके, अब यहाँ सवाल आएगा कि इनकी मिसालें क्या क्या हैं, तो आप लोग याद रखिए इनकी बहुत सारी मिसालें हो सकती हैं, जैसे कांच, गिलास, कांच के अलावा क्वार्ट्ज, क्वार्ट्ज जो क्रिस्टल होता है तो वो एक बेहतरीन Diathermanous Bodies है। उसके अलावा सोडियम क्लोराइड मतलब अपना जो आम नमक है वो भी Diathermanous Bodies है। उसके अलावा हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, और जहाँ तक हवा का ताल्लुक है तो याद रखो खुश्क हवा, ड्राई एयर, मतलब ऐसी हवा जिसके अंदर मॉइस्चर ना हो, जिसके अंदर पानी के बुखारात मिले हुए ना हो। अगर जिसके अंदर अगर पानी मिल जाता है तो वो मॉइस्ट एयर हो जाएगी, तो वो नहीं चलेगा। ओके, वो आ, अगर हमको डायथरमाइनस एयर की अगर बात करना है तो it must be dry air. तो ड्राई एयर, ये तमाम जो जिस्म है ये सब के सब Diathermanous Bodies के अलग अलग एग्जाम्पल्स हैं। ओके, अब सवाल आएगा नंबर टू कि Athermanous Bodies क्या होगी। तो Athermanous Bodies जो है, अभी जैसा मैंने आपको बताया, ये वो लोग हैं जिनको हम उर्दू में बोलेंगे गैर तरसीली जिस्म, मतलब जिनके अंदर तरसील नहीं होती है। अगर तरसील नहीं होगी इसका मतलब इनके लिए Coefficient of Transmission जीरो आएगा। ओके, और अब आप इमेजिन करो कि अगर इनमें Coefficient of Transmission जीरो आ गया तो फिर ये जो फॉर्मूला हमारे पास लिखा है A plus R plus T equal to one, इस फॉर्मूले में आप लोग गौर करो कि टी बराबर ज़ीरो आ गया। अगर मैं इसकी जगह पर ज़ीरो ले लेता हूं तो अब बचे हुए जो लोग हैं वो है A plus R is equal to one. Okay, अब A plus R is equal to one, ये जो फॉर्मूला आया, इस फॉर्मूले पर से मैं एक बहुत ही मज़ेदार बात बना सकता हूँ। आप लोग देखो, गौर करो, अगर मैंने आर बराबर ज़ीरो लिया तो ए बराबर वन, यानी A plus zero is equal to one, इसका मतलब A is equal to one आ जाएगा। और अगर मैं यहाँ पर आर की वैल्यू वन ले लेता हूँ तो आप लोग गौर करो, A plus one is equal to one, ये वन इधर आकर वन माइनस वन हो जाएगा, मतलब ए की वैल्यू ज़ीरो लेना पड़ेगा। ओके, ये तमाम पॉसिबिलिटी उसी वक्त है जब हम टी बराबर ज़ीरो लेते हैं। तो तो अगर मैंने टी बराबर ज़ीरो ले लिया तो एक कंडीशन आएगी कि आर अगर ज़ीरो है तो ए वन हो जाएगा और आर अगर वन है तो ए ज़ीरो हो जाएगा। आर इक्वल टू ज़ीरो का मतलब है Coefficient of Reflection जीरो है। Okay, Coefficient of Reflection जीरो है मतलब वो जिस्म मुनकिस नहीं कर रहा है। पहली पहली चीज़ तो याद रखो कि वो तरसील नहीं कर रहा था क्योंकि वो Athermanous है, गैर तरसीली है। और अब आर इक्वल टू ज़ीरो का मतलब ये है कि वो इनेकास नहीं कर रहा है, रिफ्लेक्शन उसमें नहीं है। तो अगर उसके अंदर ट्रांसमिशन भी नहीं है, उसके अंदर अगर रिफ्लेक्शन भी नहीं है, तो पूरा का पूरा क्या है, ए इक्वल टू वन, मतलब एब्जॉर्प्शन। तो दी जाने वाली पूरी की पूरी हीट को एब्जॉर्ब कर रहा है, तो वो बेहतरीन एब्जॉर्बर रहेगा, गुड एब्जॉर्बर, बेस्ट एब्जॉर्बर।
ओके, ये जो कंडीशन है ये आइडियल एब्जॉर्बर की है। आइडियल एब्जॉर्बर यानी ये जो बॉडी रहेगा वो आने वाली हरारत को पूरा का पूरा जज्ब कर लेगा, ना वो तरसील होने देगा ना वो रिफ्लेक्ट होने देगा। ओके, तो बेस्ट एब्जॉर्बर, ये वाला जो जिस्म रहेगा वो बेस्ट एब्जॉर्बर रहेगा। ओके, अब ये वाला केस देखते हैं, आर इक्वल टू वन और ए इक्वल टू जीरो है। ए इक्वल टू जीरो का मतलब है कि उसने जज्ब कुछ नहीं करा, टी इक्वल टू जीरो पहले से था मतलब तरसील वो कर नहीं सकता था, ए इक्वल टू जीरो मतलब वो एब्जॉर्ब कर नहीं सकता था, बचा कौन, R equal to one. R equal to one का मतलब यह है कि उसने आने वाली पूरी की पूरी हरारत को रिफ्लेक्ट कर दिया, तो इसका मतलब ये हुआ कि ये बेस्ट रिफ्लेक्टर है, आइडियल रिफ्लेक्टर। आने वाली हरारती तवानाई को इसने न जज्ब करा न तरह ट्रांसमिट करने दिया, बल्कि पूरा का पूरा रिफ्लेक्ट कर दिया, मुनाकिस कर दिया। इसको हम बोलेंगे आइडियल रिफ्लेक्टर, बेस्ट रिफ्लेक्टर। तो ये जो लोग होते हैं Athermanous Bodies, या तो ये बेस्ट रिफ्लेक्टर हो सकते हैं या ये बेस्ट एब्जॉर्बर हो सकते हैं। ओके, Diathermanous Bodies के बारे में मैंने आपको बताया था कि ना तो ये अच्छा जज्ब कर सकते ना ये अच्छा मुनाकिस कर सकते। ओके, लेकिन जब मामला गैर तरसीली जिस्मों का आएगा तो इनके लिए बिल्कुल पॉसिबिलिटी होती है कि या तो ये गुड रिफ्लेक्टर होंगे या ये गुड एब्जॉर्बर होंगे, या तो ये बहुत बेहतरीन मुनाकिस करेंगे या ये बहुत बेहतरीन इंजज़ाब करेंगे। ओके, तो ये थी कहानी Athermanous Bodies की। यहाँ पर अब हम देखते हैं कि Athermanous Bodies जो है इनके दुनिया में कौन कौन सी जिस्म है। तो आप लोग एक हिंट याद रखो कि ज़्यादातर ये ऐसे जिस्म होते हैं जिनमें से हीट एनर्जी का ट्रांसमिशन पॉसिबल नहीं है। ओके, अब हीट एनर्जी का ट्रांसमिशन किस में से पॉसिबल नहीं होगा, तो ऐसे जिस्म आमतौर पर ओपेक जिस्म होंगे, यानी लाइट के लिए भी ये काफ़ी हद तक ओपेक होते हैं। तो इनकी बेस्ट एग्जांपल है पानी। आप याद रखो कि पानी जो है उसमें आ, उसमें हीट एनर्जी का जो ट्रांसमिशन है वो उसमें नहीं होता है। ओके, आ, दूसरी चीज़ है लकड़ी यानी वुड, लकड़ी में से भी ये पॉसिबल नहीं है। आयरन यानी लोहा, ओके, कॉपर यानी तांबा। उसके अलावा मॉइस्ट एयर, मॉइस्ट एयर का मतलब होता है आ, गीली हवा, मतलब ऐसी हवा जो मरतूब हवा जिसे कहते हैं, ऐसी हवा जिसके अंदर आबी बुखारा शामिल हो, जिसके अंदर पानी मिला हुआ हो। ओके, हमने देखा था अभी कुछ देर पहले कि ड्राई एयर जो है वो बेस्ट एग्जाम्पल है Diathermanous Bodies की, और मॉइस्ट एयर जो है वो बेस्ट एग्जाम्पल है Athermanous Bodies की। ठीक है, आ, इसी तरीके से एग्जाम्पल आप याद रखिए बेंजीन। बेंजीन जो है वो एक ऑर्गेनिक लिक्विड होता है और वो भी Athermanous Bodies है। ओके, तो ये थी कहानी Athermanous Bodies की। आ, मुझे पूरा पूरा यकीन है कि आपको यहाँ तक आज जो हुआ अपना आ, ये तमाम बातें आपने नोट किए होंगे और आपको ये समझ में आया होगा। आ, अब हम आगे वाले इसके बाद वाला जो लेक्चर रहेगा उसके अंदर हम ये देखेंगे कि दुनिया में बेस्ट एब्जॉर्बर कौन से जिस्म होते हैं और उनमें क्या खासियत होती है, कौन सी ऐसी ख़ास बात होती है जो बेस्ट एब्जॉर्बर की हो सकती हैं। ओके, चलिए ठीक है, आज हम अपने इस लेक्चर को यहीं पर अब रोक देते हैं। आज के तमाम पॉइंट्स आप लोग नोट कीजिए और स्टडी करते रहिए। ओके, अल्लाह हाफिज़।